तेजी से वजन घटाने की सनक चढ़ी है तो हो जाए सावधान, ये दवाइयाँ बना सकती है पेट के लकवे का शिकार। वजन कम करने और डायबिटीज से छुटकारा पाने के लिए दवाइयाँ लेने वाले सावधान हो जाए, क्योंकि इससे पेट में लकवा हो सकता है। एक स्टडी में हैरान कर देने वाला खुलासा हुआ है, जिसमें बताया गया है कि ओज़ेम्पिक या विगोबी जैसी डायबिटीज और weight loss वाली दवाइयाँ बेहद हानिकारक है। इससे पेट में लकवे का खतरा बढ़ता है, जिसे गैस्ट्रोपेरोसिस कहते हैं। ऐसी कंडीशन में पेट की मांसपेशियां कमजोर हो जाती है और खाना सही तरह पच नहीं पाता है। आइए जानते हैं क्या है यह स्टडी और पेट का लकवा कितना खतरनाक। इन दवाइयों से पेट में हो सकता है लकवा। रिसर्चर का कहना है कि वजन घटाने वाले वेगोवी मेडिसिन अमेरिकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन से मंजूरी मिली है, जबकि ओज़ेम्पिक पहले से अप्रूव्ड दवा है। इसका इस्तेमाल टाइप टू डायबिटीज के मरीजों में ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। हालांकि कभी-कभी ओज़ेम्पिक वजन कम करने में भी लिया जाता है। दोनों दवाइयाँ प्रोटीन सेमाग्लूटाइड के इंजेक्शन है, जो हार्मोन ग्लूकागन जैसे पेप्टाइड वन की तरह ही है। ये दवाइयाँ मतली, उल्टी और दस्त जैसे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्याओं का कारण है। क्या है नई स्टडी? टी ओ आई की खबर के अनुसार यूनिवर्सिटी ऑफ कंसास ने इस स्टडी की जानकारी वॉशिंगटन में डाइजेस्टिव डिसीज वीक दो हज़ार चौबीस कॉन्फ्रेंस में दी। दावा किया गया है कि डायबिटीज और मोटापे से पीड़ित तीन लाख लोगों में एक दशमलव छह पाँच लाख लोगों ने विगोबी या ओज़ेम्पिक की दवा ली थी, जिसमें पाया गया कि यह दवा पेट को तेजी से खाली कर देता है और इंसुलिन प्रोडक्शन स्लो कर देती है। क्या है साइड इफेक्ट्स? इस स्टडी को करने वाली टीम के प्रमुख शोधकर्ता और यूनिवर्सिटी ऑफ कंसास में मेडिसिन विभाग में प्रोफेसर डॉक्टर प्रतीक शर्मा ने इन दवाइयों के फायदे की भी बात की। उन्होंने भले ही इन दवाइयों के फायदे सामने आ चुके हैं, लेकिन इसके नुकसान के बारे में भी जानना जरूरी है। बिना डॉक्टर की सलाह के इन दवाइयों को नहीं लेना चाहिए। पेट का लकवा क्या होता है? पेट के लकवे को ही गैस्ट्रोपेरोसिस कहते हैं। इसमें अंत की मांसपेशियां कमजोर हो जाते हैं, अंत का मूवमेंट कमजोर हो जाता है, जिसकी वजह से खाना सही तरह पच नहीं पाता है। इसमें पेट हमेशा भरा भरा सा लगा रहता है और जल्दी खाली नहीं होता। इन दवाइयों की वजह से उल्टी, मतली, पेट फूलना, पेट में दर्द, हमेशा पेट भरा रहना, एसिड रिफ्लेक्स, भूख की कमी जैसी समस्याएं हो सकती है। खबर में दी गई कुछ जानकारी मीडिया रिपोर्ट्स पर आधारित है। आप किसी भी सुझाव को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह जरूर लें। धन्यवाद।